मेरा यूटूब चैनल फैंटासी MDT 11 पे आपका सुवागत है आज मैं ड्रीम 11 में क्रिकेट की टीम प्रोवाइट करूँगा जो फैन कोड ECS बुलगेरिया T10 का मैच है जो है इस्तनबूल वासिस V2 एम 11 के बीच जो मैच है मैं उसी का ही टीम प्रोवाइट करूँगा गाइस तो मेरे साथ ये वीडियो लास तक देखिए मैं जो भी आपडेट दूँगा जो भी सेजिस्टेट प्लेयर के बारे में बोलूँगा आप उसके हिसाब से खुद का भी टीम बना के जा सकते हो गाइस यहापर पे फैंकोट ECST10 बुलगेरिया का जो मैच है इस्तनबूल के इसके वासेज वीटू एम्प्लूवन के बीच जो मैच है जो टाइम है एक बज़े दोपहर पे नैशनल सपोर्ट सेकाडेमी वासिल लिविस की सोफिया बुल्गेरिया पे मैच होगा यह मैच ट। होगा फैंकोट पे यहापर से जो आजका जो इस्तनबूल जो आजका मैच खेलने जाएंगे तो यहापर से उनके पास यहापर पे तीन मैच खेलके तीनी मैच डिफिट किया है उनके पास उनका जीत चाहिए अभी तक और यापर से वेव डू एम प्लेवें जो अधर सेंड पर इस सीजन का कौंस्टिस्टेंस यापर से उनको भी हार मिला है क्यूंकि यापर पर अच्छ का मैच भी काफी अच्छा होने जा रहे क्यूंकि दो अधिरवाद, फाहद, मौसिन, आता उल्ला, मौदगाम, ओजबेग, आहमटवाई, राजा, इकबाल और उस्टूक आचरक करेंगे जिन में से टूक मैंट काफी अच्छा बैर्समैन है, मोसीन अच्छा बैर्समैन है, ओजबेक अच्छा खिलारी है, आमजजाई अच्छा ओल्डाउंडर है, राजा अच्छा बॉलर है और साथ में वेटू प्लोवेन जो आज का मैं स्टार्ट करेंगे, विकेट कीपर बैर्समैन है, सुनिल, बाट, रहीम, जो से अच्छा बैर्समैन है, मिश्चा अच्छा ओल्डाउंडर है, थोमास, होसेन, जोई, अरहाम, मुस्ताफ़ा और राजू आज का मैं स्टार्ट कर साथ में मुहमत फाहद जो 50 राण अपने फ़स्ट मैच में यापर से बनाए थे, साथ में दो वीकेट लिया था, यापर से 172 का स्ट्राइग है बैडिंग पे, और काफी इंपोर्टेंट बैडिंग स्किल्स दिखा सकता है, जैसी मरहीम ये अच्छा चोईज रहेंगे, का साथ में यापर पे ओल्डाउंडर के जो सिक्षन आएगा, हैस मुगाद्दाम, जो काफी इंपोर्टेंट कॉंसिस्टेट परफॉर्मार है, काफी अच्छा कॉंटिव्यू और इंप्रोबिंग मियुमेंटम रह सकता है आज के मैच के लिए, क्योंकि ये बॉलिंग भी कर सकता है, अब्दुलमजीत आहमद जाई, ये 52 रान के आसपास अभी तक बनाए है, साथ में पाच वीकेट अभी तक सीजन पे ले चुका है, कि ये काफी अच्छा गेम चेंजर हो सकता है आज के मैच के लिए, उसके बाद आप्टूब मिश्रा, ये 138 रान के आसपास बना काफे अच्छा कॉंसिस्टेंड है, अच्छा बॉलिंग कर सकता है, आदे द्लाजा भी इंपॉर्टेंट पीक रहेंगे, साथ में औरून जॉय भी काफी इंप्रोसिब रह सकता है, क्योंकि इनका सीजन उतना अच्छा खास नहीं गया लास्ट मैच में, और यापर से ये क पिक करूँगा, आपके पास यापर से बाट को आप अपने टीम पे ले सकते हो, यापर पे बैटिंग ऑप्शन पे काफी इंपॉर्टेंट पीक रहेंगे रोहीं, मैं उनको पिक करूँगा, उसके बाद यापर पे ऐलन जॉसे को पिक करूँगा, यापर पे शीबा कुमा पिक करूँगा, यापर से औरे खिलारी को यापर पे पिक करना है, जैसे कि यापर से मोगा दम को मेरे टीम में पिक करूँगा, बैडिंग ऑप्शन पे औरे खिलारी यापर से पिक करना है, यापर से औरे खिलारी को यापर पे पिक करना है, जैसे कि यापर से मोगा दम को जो एपो है अप है अधर सैप्स के लिए में टीम बना रहा हूँ एक साथ यह मिलबन की टीम में अलग से पेश कर दूँगा अपने टीम टेलिग्रम चैनल पे तो यहापर से काफ़े अच्छा पेश मदद होगा तो यहापर से राजू काफ़ी important choice रहेगा राजा काफ़ी important choice और यहापर से बैटिंग पे भी थोड़ा सा मदद मिल सकता है तो जोई को मेरे टीम में पिक करूँगा जोई काफ़ी अच्छा बैटिंग भी कर सकता है बॉलिंग भी कर सकता है तो अभी तक ही है मेरा टीम रहेगा captain vice captain का जो section आएगा यहापर से आहमज जाई ओजबेक अपर मिश्रा काफ़ी important kick रहेंगे captain vice captain के लिए यहापर पर अप्रूब मिश्रा काफ़ी अच्छा captain पीक में यहापर से पीक करूँगा उसके बाद यहापर से और उन जोई को मेरे टीम में vice captain पीक करूँगा जो काफ़ी अच्छा wicket trigger हो सकता है आचके match के लिए तो other choice पे captain vice captain आप अलग से पीक कर सकते हो जो अहमेद जाई ओजबेक काफ़ी important रह सकता है तो all the best guys मैं final team update कर दूँगा मेरे telegram चैनल पे जो description पे और comment box पे लिए गया हुए आप head to head के लिए small league के लिए ज़्यादा से ज़्यादा win करे all the best bye bye